Hello children, welcome to my channel Monkey Kids. आज हम करने जा रहे हैं Maharashtra board के environment education का chapter नंबर फोर। chapter का नाम है animals and their uses. उसका मतलब है एनिमल्स और वो किस काम आते हैं वो आज हम पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। There are various kinds of animals around us. यहाँ बता रहे हैं हमारे आजू बाजू बहुत सारे टाइप्स के, बहुत सारे किस्म के एनिमल्स हैं। Some live in our neighbourhood and some live in the forest. कुछ Animal जो हैं हमारे नेबरहुड में, हमारे पड़ोस में आजू बाजू रहते हैं और कुछ एनिमल्स जो हैं वो फॉरेस्ट यानी कि जंगल में रहते हैं। Have you seen any of these animals in your neighbourhood? क्या आप सबने ये जो नीचे एनिमल्स दिए गए हैं उनको आपने अपने नेबरहुड में देखा है? यहाँ पे हम देख रहे हैं ये animal cow, buffalo, goat, sheep, donkey, dog, horse. The neighbourhood animals are generally called domestic animals. जो हमारे आस पड़ोस में एनिमल्स होते हैं उन्हें बोला जाता है domestic animals. They are useful to us in many ways. वो हमें बहुत सारे तरीक़ों से काम आते हैं। We look after them and give them food and shelter. हम उनकी देखभाल करते हैं, उन्हें खाना देते हैं और उन्हें हम घर देते हैं। Wild animals live in the forest. We can see some of them at the zoo. The elephant, giraffe, lion, tiger, zebra, rhinoceros and the gorilla are among the big animals. अब Wild animals जो हैं वो फॉरेस्ट में रहते हैं और हम उनको देख सकते हैं, ज़ू में ज़ू में भी देख सकते हैं। Elephant, giraffe, lion, tiger, zebra, rhinoceros, ये जितने गोरिल्ला जितने एनिमल्स हैं वो बड़े जानवर हैं। अभी यहाँ पे जैसे tiger, lion, rhinoceros, zebra and elephant, ये सब बड़े बिग एनिमल्स हैं, बिग बड़े जानवर हैं।
The fox, wolf, jackal, monkey, deer, mongoose and the squirrel are among the smaller animals. अब इधर बता रहे हैं फॉक्स है, वुल्फ है, जैकाल है, मंकी है, डियर है, मंगूस है एंड स्क्विरल, जितने भी हैं वो छोटे जानवर हैं। आप देख पा रहे हैं डियर, यहाँ पे जितने भी जानवर हैं सब छोटे जानवर हैं। Some animals live in and around the water sources. कितने एनिमल्स हैं जो एनिमल्स वाटर मतलब पानी जहाँ पे रहता है, पानी के सोर्सेज जहाँ पाए जाते हैं उसके अराउंड आजू बाजू कुछ एनिमल्स रहते हैं। The fish, crab, turtle and the whale live in water. यहाँ पे बता रहे हैं फिश, क्रैब जो है, टर्टल एंड वेल जितने भी हैं पानी के अंदर रहते हैं। The turtle and crab do come out on land sometimes. यहाँ बता रहे हैं टर्टल जो है और क्रैब वो कभी-कभी लैंड पे बाहर आ जाते हैं। The crocodile, frog and the hippopotamus live both in water and on land. अभी यहाँ पे बता रहे हैं क्रोकोडाइल, फ्रॉग जो होते हैं एंड हिप्पोपोटामस जो होते हैं बोथ मतलब पानी में भी रहते हैं एंड लैंड में भी रहते हैं। But only the frog can breathe both in water and on land. इनमें से पर जो फ्रॉग होते हैं, फ्रॉग जो सांस लेना, ब्रीथ मतलब सांस लेना, दोनों जगह जो फ्रॉग है दोनों जगह पानी में और लैंड में भी सांस ले पाते हैं। The elephant, deer, zebra and the giraffe are plant eating animals. अब जो एलिफेंट है, डियर है, ज़ीब्रा है, जिराफ है, वो प्लांट खा के अपना गुजारा करते हैं। वो किसी दूसरे जानवर को मार के नहीं खाते हैं, वो प्लांट्स ही खाते हैं। Lions, tigers, leopards and crocodiles hunt and eat the flesh of other animals. यहाँ बताएं जो लायंस हैं, टाइगर हैं, लेपर्ड्स हैं, क्रोकोडाइल्स हैं, हंट मतलब किसी दूसरे जानवर को हंट करते हैं, मारते हैं और उनको खाते हैं। उनका जो फ्लैश होता है वो अदर जानवरों का वो खाते हैं। They are flesh eating animals, उन्हें फ्लैश ईटिंग एनिमल्स बोला गया है। अब कुछ एनिमल्स प्लांट ईटिंग होते हैं जैसे ज़ीब्रा, जिराफ, एलिफेंट, डियर, और कुछ एनिमल्स जो होते हैं फ्लैश ईटिंग होते हैं, दूसरे जानवर को हंट करके खाते हैं जैसे lions, tiger, leopard and crocodile.
Some animals like the bear, dog, cat and the rat eat plants as well as other animals. अब यहाँ पे बता रहे हैं कुछ एनिमल्स जैसे बियर है, डॉग है, कैट है एंड रैट है, वो प्लांट्स भी खाते हैं और अदर एनिमल्स को भी खाते हैं। पढ़ेंगे अभी use of animals. Animals are useful to us in many ways. Animals जो हैं हमारे कितने काम आते हैं। The cow, buffalo and goat give us milk. जो काउ है, बफेलो है, गोट है, वो हमें दूध देती है। हम सब दूध पीते हैं ना उनका। Bullocks and oxen are used to plough the fields by the farmer. अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं जैसे फार्मर है वो प्लॉ कर रहे हैं अपने फील्ड्स का, तो बुलक्स और ऑक्सन उसमें काम आते हैं इन सब चीज़ों में। Horses and bullocks draw carts and carriages. Horses और बुलक्स जो होते हैं वो ड्रॉ मतलब खींच के लेके जाते हैं कार्ट्स एंड कैरेजेस। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पिक्चर बना हुआ है, हॉर्स जो है हॉर्स कार्ट चला रहा है। यहाँ पे पहले ज़माने तो बहुत सारे हॉर्सेस को यूज़ किया जाता था, पहले ट्रांसपोर्ट नहीं था तो हॉर्स को यूज़ किया जाता था कार्ट्स को लेके जाने को। Elephants, camels, donkeys and mules carry loads. यहाँ पे बता रहे हैं एलिफेंट्स जो हैं, कैमल्स हैं, डोंकीज एंड म्यूल्स जो है लोड मतलब वज़न उठाने में काम आते हैं। एक जगह से दूसरी जगह जो जाते हैं तो वज़न उठाने में कैमल, डोंकी, एलिफेंट काम आते हैं। Birds like the hen and the duck give us eggs. जो बर्ड्स हैं जैसे हेन है एंड डक है, हमें एग्स से एग्स देते हैं। We get honey from honey bees. यहाँ पे हमें बता रहे हैं कि जो हमें हनी मिलती है वो हनी बीज के द्वारा मिलती है और हम हनी खाते हैं ना बच्चों। We get silk from silk worms. यहाँ पे आप देख रहे हैं मलबरी के ट्री जो होते हैं वहाँ पे सिल्क वॉर्म्स घूमते हैं। सिल्क वॉर्म्स में से हमें सिल्क मिलती है। The sheep give us wool. Sheep जो है उसमें से हमें वूल मिलती है। Woollen clothes are made from wool. Wool आप देख रहे हैं यहाँ पे जितने भी वूलन क्लोथ्स हैं, sweater, hand gloves, cap, socks, muffler जितने भी हैं वो वूल से बनाए जाते हैं और वूल हमें शीप से मिलती है।
Goats, sheep, hens and turkey are reared for their meat. जो गोट्स होते हैं, शीप होते हैं, हैंड्स होते हैं एंड टर्की, ये जो जितने भी जानवर हैं उसका मीट जो होता है वो लोग खाते हैं। Certain varieties of fish are eaten as food by some animals. अब फिश के जितने वैरायटीज़ हैं, कितनी सारी वैरायटीज़ हैं, लोग खाने में उनको खाते हैं। Dogs have a strong sense of smell. Dogs जो होते हैं उनकी जो सूंघने की शक्ति होती है, स्मेल की शक्ति बहुत तेज़ होती है। They help the police to find criminals, drugs and explosives. Dogs also guard the house. अब यहाँ पे बता रहे हैं डॉग्स जो हैं उनके सूंघने की शक्ति अच्छी होती है, इसके लिए वो पुलिस को हेल्प करते हैं क्रिमिनल्स को पकड़ने में, ड्रग्स को पकड़ने में और एक्सप्लोसिव्स को पकड़ने में हेल्प करते हैं। डॉग्स हमारे घर की भी रखवाली अच्छी तरह से करते हैं। Leather is made from the skin of dead animals to make various articles like bags, shoes and belts. अब जो लेदर होता है वो हमें मिलता है स्किन मतलब चमड़ी, डेड एनिमल्स के, कितने डेड एनिमल्स की चमड़ी में से हमें लेदर मिलता है और उससे हम कितने सारे चीज़ें आर्टिकल्स बना सकते हैं, जैसे बैग्स, शूज़ एंड बेल्ट्स। आप देख रहे हो यहाँ पे बैग, बेल्ट एंड शूज़ हैं, वो लेदर से बने हैं और लेदर जो हमें डेड एनिमल्स के स्किन से मिलता है। Pets are tame animals that live with us in our homes. जो पेट्स होते हैं वो एनिमल्स टेम होते हैं जो हमारे साथ हमारे घरों में रहते हैं, वो पेट्स कहलाते हैं। Some of the common pets are the dog, cat, rabbit and fish. आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉग है, यहाँ पे कैट है। लोग अपने घरों में cat, dog, rabbit and fish को पेट Animal करके रखते हैं। We should take care of our pets and be kind to them. यहाँ पे बता रहे हैं कि हमें अपने पेट्स की देखभाल करनी चाहिए, केयर करनी चाहिए और हमें उनके साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए। पेट्स बहुत हेल्पफुल होते हैं बच्चों, तो हमें उनकी देखभाल करनी बहुत ज़रूरी है। उन्हें बहुत सारा प्यार देखना देना चाहिए और देखभाल भी करनी चाहिए। तो यहाँ पे हमारे फोर्थ चैप्टर फिनिश हो जाता है। Thank you children.